नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि इस समय चीन और तुर्की ये दो ऐसे देश हैं जो Pakistan को सबसे ज़्यादा हथियार सप्लाई कर रहे हैं और जो ये हथियार सबसे ज़्यादा बेच रहे हैं Pakistan को वो है ड्रोन्स। जहां चीन अपने सी एच ड्रोन दे रहा है Pakistan को, वहीं तुर्की अपने टी बी टू बेरख्तार ड्रोन दे रहा है। इसके अलावा Pakistan की सेना ने हाल ही में यूक्रेन युद्ध में ड्रोन की जो सफलता देखी है, इससे उसे पता चल चुका है कि ड्रोन की क्या कैपेबिलिटी है और किस प्रकार से बहुत ही सस्ते और कम कीमत के ड्रोन भी बड़े से बड़े हथियार को या बड़े से बड़े टैंक को धराशायी कर सकते हैं और युद्ध का रुख भी पलट सकते हैं। इसके अलावा Pakistan की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो हद से ज़्यादा बदतर हो चली है और आने वाले समय में ये और ज़्यादा बदतर होगी। ऐसे में Pakistan की सेना के पास इनफ फंड्स भी नहीं होंगे। हालांकि Pakistan की सेना के खुद के बहुत सारे बिजनेस चलते हैं Pakistan में, ये लोग खेती करते हैं, फैक्ट्रियां चलाते हैं, वसूली करते हैं माफियाओं की तरह, सब काम करते हैं, लेकिन फिर भी इनका रक्षा बजट भारत के रक्षा बजट से सात से लेकर आठ गुना तक कम है। और आने वाले समय में भारत की प्रायोरिटी होगी चाइना को काउंटर करना और उसके लिए हमें अपना डिफेंस बजट डेढ़ सौ बिलियन के आसपास लेकर जाना होगा आने वाले पाँच सालों में, जो भारत लेकर भी जाएगा। तब तो ये भारत का मुकाबला कतई भी नहीं कर सकते। ऐसे में भारत की पावर को काउंटर करने के लिए और साथ ही जितने भी ड्रोन की सफलता है उन दोनों को देखते हुए Pakistan को लगता है कि आने वाले पाँच सालों में अगर ये ड्रोन को अपनी सेनाओं की रीढ़ की हड्डी बना ले तो कुछ हद तक भारत का मुकाबला किया जा सकता है और इसीलिए ये और ड्रोन खरीदेंगे आने वाले सालों में और ये भारत के लिए बड़ी सरदर्दी बनेगा, क्योंकि हमने देखा है कि ड्रोन के सामने यूक्रेन युद्ध में रूस को भी नाको चने चबाने पड़े हैं और इसीलिए भारत को ड्रोन को काउंटर करना बहुत ज़रूरी है और ये भारत कर भी रहा है। भारत की अलग-अलग प्राइवेट कंपनियां, चाहे टाटा हो या फिर अन्य डिफेंस इंडस्ट्री है, वो इस समय ड्रोन बनाने में तो लगे ही हुए हैं, साथ ही ड्रोन को रोकने में भी लगे हुए हैं। और इसी में एक कंपनी है सोलर इंडस्ट्रीज। दरअसल ये भारत की कंपनी इस वक्त एक खास प्रकार के हथियार को बनाने में लगी हुई है जिसका नाम बहुत ही शानदार है, नाम है भार्गवास्त्र। और ये हथियार काफी हद तक बनकर भी तैयार हो गया है और ये एक बहुत ही शानदार हथियार है। इसकी जो स्पेसिफिकेशन है सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा। दरअसल भार्गवास्त्र एक hard kill anti drone system है और इसका काम है ड्रोन हमलों को रोकना, खासकर कि जो आजकल तकनीक अपनाई जा रही है स्वार्म ड्रोन के साथ, मतलब कि एक ड्रोन से हमला नहीं करना दुश्मन पर, एक साथ दो तीन दर्जन ड्रोन भेज देना, ताकि अगर दुश्मन आपका दस बीस रोक भी ले तब भी पाँच छः ड्रोन आपके ऊपर गिरे और आपको नुकसान हो। इसे कहते हैं स्वार्म ड्रोन।
इसे रोकना एक बड़ा चैलेंज है और इस चैलेंज को भार्गवास्त्र बहुत ही शानदार तरीके से पूरा कर सकता है। वो कैसे? दरअसल वो ऐसे कि इस ड्रोन को एक बहुत ही खास प्रकार के रडार सिस्टम दिए जाएंगे, जिन रडार सिस्टम की खासियत ये होगी कि ये पाँच किलोमीटर के रेंज में किसी भी ड्रोन को डिटेक्ट कर सकते हैं। और इसकी खासियत ये है कि ये एक साथ दस नहीं, बीस नहीं, तीस नहीं, ना ही चालीस, ये एक साथ चौंसठ ड्रोन को डिटेक्ट कर सकता है, ट्रैक कर सकता है। और फिर जब वो इसके ढाई किलोमीटर की रेंज में आ जाएंगे तो उसके बाद ये उन चौंसठ ड्रोन को एक साथ नष्ट भी कर सकता है, वो भी कुछ सेकंडों के अंदर। ये इसकी सबसे ज़्यादा पॉजिटिव बात है। हालांकि कई लोग कहेंगे कि यार रेंज कम है, ढाई किलोमीटर पाँच किलोमीटर, तो आपको बता दूं कि जो ड्रोन होते हैं उनकी रेंज इसी के आसपास होती है। खास करके जो छोटे ड्रोन होते हैं, जैसे कि यूक्रेन युद्ध में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, उनकी रेंज ऐसी ही होती है, पाँच किलोमीटर सात किलोमीटर। जो दस किलोमीटर वाले होते हैं उन्हें लॉन्ग रेंज में कंसिडर किया जाता है। तो यानी कि ड्रोन के डिफेंस सिस्टम के मामले में आप इसे एस फोर हंड्रेड ही मानकर चलिए, इसीलिए इसे इतना खास माना जा रहा है। और उससे भी बड़ी बात ये कि ये ड्रोन सिस्टम बहुत ही इजी टू यूज होगा, क्योंकि इस सिस्टम को एक फोर बाई फोर व्हीकल पर लगाया जाएगा। जैसे कि महिंद्रा की थार है, उसी से एक साइज में कुछ थोड़ा सा बड़ा व्हीकल होगा जिसके ऊपर इसे माउंट किया जाएगा, जिस वजह से बहुत तेजी के साथ इस सिस्टम को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। और फोर बाई फोर होने की वजह से जो दुर्गम इलाके होते हैं, जंगल होते हैं, बड़े पहाड़ होते हैं जहां पर रास्ते भी नहीं होते, वहां पर भी इसे डिप्लॉय किया जा सकता है। और उससे भी खास बात, एक बार जिस जगह ये पहुंच गया तो वहां पर डिप्लॉय करना भी बहुत आसान काम होगा, कुछ ही मिनटों में ये डिप्लॉय हो जाएगा और फिर रेडी टू फायर। सबसे खास बात, चीन, Pakistan और तुर्की की चालों को देखते हुए, खास करके इनकी ड्रोन रणनीति को देखते हुए, इसे बनाने का काम सोलर इंडस्ट्रीज ने तेज कर दिया है। बहुत ही जल्द ये बनकर तैयार हो जाएगा। उसके बाद इसकी कुछ टेस्टिंग की जाएगी, वो भी कम होगी क्योंकि बहुत ही सिंपल सिस्टम है, कुछ कॉम्प्लिकेशन इसमें नहीं है, और फिर इसे सेना को इस्तेमाल के लिए दे दिया जाएगा। यानी कि चीन, पाक, तुर्की की जो ड्रोन नीति है उसको तोड़ने के लिए भार्गवास्त्र जल्द ही सेना के हाथों में होगा।